नमस्कार, आप सभी दर्शकों का India 24x7 Live TV में स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मधुमिता। बीजेपी या यूं कहें कि मोदी की रणनीति को समझना काफी मुश्किल है। खुद पार्टी के नेता तक मोदी की रणनीति को नहीं समझ पाते, लेकिन एक बात अब तक जरूर समझ में आ चुकी है कि पार्टी जो भी रणनीति बनाती है गहनता से सोच समझकर और भविष्य में ज्यादा फायदा देखकर ही बनाती है। तीन राज्यों में बीजेपी की जीत के बाद मुख्यमंत्री के नाम ने सबको चौंका दिया। इन तीनों राज्यों में जिन नेताओं को मुख्यमंत्री के तौर पर चुना गया, उसके पीछे भी पार्टी की एक बहुत बड़ी रणनीति छिपी हुई है। इन मुख्यमंत्रियों के जरिए पार्टी आगे आने वाले चुनाव में सेंध लगाएगी, ये कहना गलत नहीं होगा। पार्टी की क्या रणनीति है, क्या गणित है, आने वाले चुनाव में इस पर पूरे विस्तार से चर्चा करते हैं। एमपी, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में तीन अलग-अलग जात के मुख्यमंत्री चुने गए, ये आप जान चुके होंगे, चेहरे भी सामने आ चुके हैं। मध्य प्रदेश में मोहन यादव पर दांव चला गया। यूपी बिहार में यादवों को इसके माध्यम से साधना है। यूपी में सपा, बिहार में राजद की राजनीति को देखते हुए यह फैसला अहम है। यूपी बिहार दोनों जगह पर यादवों को साधना है और दोनों ही राज्यों में ये बड़े फैक्टर हैं, ये दोनों वोट बैंक हैं, इसलिए यहां दांव बड़ा चला गया। यादव वोट बैंक को अगर गौर किया जाए तो जोर यादव वोट बैंक पर ज्यादा है। राजस्थान में भजन लाल शर्मा को मुख्यमंत्री बनाया गया, जिनके माध्यम से यहां पर अगड़ी जात की राजनीति को साधना है। यूपी में आपने देखा कि बावन जिलों में से बारह जिलों में यादवों का दबदबा है। करीब दो दर्जन यानी चौबीस लोकसभा सीटों पर यादव मतदाता निर्णायक हैं। बिहार की अगर बात करें तो यहां लगभग सोलह फीसदी यादव समुदाय राजद का कोर वोट बैंक माना जाता है। इसी पर प्रहार इस बार किया गया। इस वोट बैंक की ताकत का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि यहां हर चौथा विधायक यादव समाज से ही, इसलिए राजस्थान में भी वही गणित, वही रणनीति चली गई। राजस्थान में भजन लाल शर्मा और अगड़ी जात की राजनीति यहां पर देखने को मिली। हालांकि पिछले तैंतीस सालों में यहां कोई भी ब्राह्मण चेहरा मुख्यमंत्री या उप मुख्यमंत्री के रूप में नहीं बना और ऐसे में पहले से बीजेपी का वोट बैंक समझे जाने वाले ब्राह्मणों को पार्टी ने इस एक स्ट्रोक से यानी शर्मा के सहारे मजबूती के साथ साथ रखने का संदेश दिया है।
राजस्थान के बाद अब छत्तीसगढ़ की गणित को समझते हैं। यहाँ विष्णुदेव साय को मुख्यमंत्री बनाया गया। यहाँ दलित और आदिवासियों को साधना है। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय की अगर बात करें तो वो उस समुदाय से आते हैं जो 32 फीसदी के करीब है। छत्तीसगढ़ में ये एक बड़ा वोट बैंक है। लोकसभा चुनाव के लिहाज से अगर बात करें या फिर विधानसभा चुनाव के लिहाज से बात करें, दोनों ही चुनाव में महत्वपूर्ण हो जाता है। तीनों ही राज्यों में हमने देखा कि किस तरह से भाजपा ने इस बार जातीय कार्ड खेला है। इस तरीके से ध्रुवीकरण देखने को मिल रहा है 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले। तीनों राज्यों में अलग-अलग जातियों का चेहरा चुनना बताता है कि भाजपा ने 2024 के लिए जात का दांव खेल दिया। हालाँकि विधानसभा चुनाव के दौरान ही जातियों का दांव लगाने का सियासी खेल चल रहा था। राहुल गांधी बार-बार अपनी सभाओं में ओबीसी के चर्चा करते थे। राहुल गांधी सवाल पूछते थे कि ओबीसी, माफ कीजिएगा, बीजेपी बताए कि उसके पास कितने ओबीसी सीएम है और केंद्र में बड़े पदों पर कितने हैं। यही अमित शाह ने भी तेलंगाना में बाकायदा ऐलान किया कि अगर उनकी सरकार बनी तो सीएम ओबीसी का होगा। हालाँकि बीजेपी का यह दांव तेलंगाना में नहीं चला और पार्टी हार गई। 2024 से पहले देश के सबसे बड़े राज्य यूपी में अखिलेश यादव ने भी जातीय कार्ड खेला है।
मैं आज तेलंगाना की
अखिलेश यादव ने पीडीए का नारा दिया है। अखिलेश यादव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि इंडिया गठबंधन की ताकत पीडीए बनेगा और पीडीए की स्ट्रेटेजी है जो इंडिया गठबंधन या किसी गठबंधन को ताकत देगा। अखिलेश यादव ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि देश में जो माहौल है, जिस तरह का माहौल है, पीडीए ही वो ताकत है जो भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली से हटाने का काम करेगा। उत्तर प्रदेश से 80 लोकसभा सीटें आती हैं। हर पार्टी जानती है कि जात जिधर ही जाएगी जीत उसी की तय होगी।
मैं आज तेलंगाना।
चलिए अब आपको इसी जातीय जनगणना का गणित भी समझा देते हैं, किस तरह से जातीय जनगणना का गणित काम कर रहा है। साल दर साल इसमें इजाफा देखने को मिल रहा है। देश में हर 10 साल में जनगणना होती है, आप ये जानते भी होंगे और समझते भी होंगे। जातीय जनगणना नहीं, लेकिन जनगणना करवाई जाती है। साल 2011 में आखिरी बार जनगणना हुई, इसके बाद 2021 में होनी थी, लेकिन कोरोना महामारी के चलते ये जनगणना नहीं हो पाई। उस दौरान हालात नहीं थे कि ये गणना कराई जा सके। देश में जनगणना में एससी एसटी की गणना होती है, यानी शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्रैक, इनकी गणना होती है, लेकिन किसकी गणना नहीं होती है? ओबीसी।
ओबीसी की जनगणना नहीं की जाती। हालांकि इस बार बिहार राज्य सरकार ने जातीय जनगणना करवाई और इसकी वजह से एक बार फिर जातीय वोट बंदी चुनाव से पहले तेज होती नजर आ रही है, खासतौर पर जब 2024 का चुनाव लोकसभा के सिर पर है, इसलिए ये सब ज्यादा हो रहा है। संसद में जनगणना के आधार पर आरक्षण मिलता है, इसी जनगणना के आधार पर आरक्षण मिलता है। शायद आपको मालूम होगा कि देश में आखिरी बार जाति जनगणना 1931 में हुई थी। अब तक की अगर बात की जाए तो अब तक 1931 के आधार पर ही अनुमान लगाया जाता रहा है कि किसकी कितनी भागीदारी है, किसकी कितनी जनसंख्या बढ़ी है। आजादी के बाद की बात की जाए तो जातीय जनगणना नहीं करवाई गई। उन्नीस सौ इक्यावन में जातीय जनगणना का प्रस्ताव जरूर आया था, लेकिन क्या हुआ उस वक्त ये भी आपको बता देते हैं। जब तत्कालीन गृह मंत्री जो थे सरदार पटेल, उन्होंने प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। सामाजिक ताने बाने पर इसका असर पड़ेगा, बिगड़ेगा, बुरा असर पड़ेगा, ये सरदार पटेल की दलील थी, इसलिए इस प्रस्ताव को पूरी तरह से उन्होंने खारिज कर दिया था। कहा था कि ये जाति जनगणना नहीं कर सकते। 1931 के आंकड़ों के आधार पर ही बावन फीसदी ओबीसी आबादी जो है मंडल आयोग ने इसी से अनुमान लगाया। और 2011 के आपको याद होगा कि जातिगण आंकड़े जो जरूरी थे वो, लेकिन इसे कांग्रेस की सरकार ने उस वक्त जारी नहीं किया गया था। इस पर भी आरोप प्रत्यारोप का खेल खूब देखने को मिलता रहा है। काशीराम, जब जातियों की बात हो रही हो तो उनका, उनका, उनकी बात करना अहम हो जाता है, क्योंकि दलित, शोषित, वंचित महिला इन्हीं को माना जाता था जिन्हें सत्ता में भागीदारी दिलाने का काम किया था। उनका कहना था कि उनका कहना था, उनका मानना था कि हमारी लड़ाई उससे नहीं है जो जाति को मानते हैं, बल्कि हमारी लड़ाई उससे है जो जात के धर्मशास्त्र पालते पोसते हैं, जो आज की तारीख में जात का धर्मशास्त्र पालने पोसने वाले राजनेता बन गए हैं। और क्या ये जनता समझती है? इसका जवाब 2024 के चुनाव में भी इस बार जरूर देखने को मिलेगा। आइए आपको सुनवाते हैं अमित शाह का वो बयान जो तेलंगाना में दिया था।
की जनता को कहना चाहता हूं, आप भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दीजिए। की जनता को कहना चाहता हूं, आप भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दीजिए, भाजपा की सरकार बनाइए। भाजपा का अगला तेलंगाना का मुख्यमंत्री बैकवर्ड कास्ट से होगा, ये हमने तय किया है।